शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिमारू के लिए और बेल आइकन कीजिए। कर दो कर दो जब दो हम तुम्हारे पुम्मी आज के मत समिल्ले आ रही है शायद मेरी शादी का ख्याल उनके उबन में है एचे लेकिन उनोने मिजे चाय पे नहीं बलाया है तो तह ही हम बंगले पे आ रही है नहीं वो वो ये कोई मैटर है मैटे को हमारी शादी करती है अब ख्या वो यहा हो या कही हो लेकिन तुम्हे पता है ना पेभी कि यह बंगला मेरा नहीं है मैं यहाँ पर काम करता हूँ बस ओफो, मम्मी ना शेक तुम्मारी काम की चवा बिखना चात रही है ऐसे पारेंच होगी ऐसे यह उते है पत्रॉल वोपी सोने जैसे पीटी जो दे रही है तुम्हे तन मोल हो एकदम ममी को कॉल है अब ममी बंगले के बाहर वाँ अच्छा ठीक है काम करो तुम्हें को लेकर रहो तब तक मैं तुम दुने की ख़वर अपने मालिक बिराज को देता हूँ दीक है भांजे तेरी प्रपरटी मेरे नाम होने तक ही तेरी जिंदिगी है तेरे मैं तुझे उपर बचा दूँगा जैसे तेरे मातापिता को बचाया था सिगनेचर पैसा, पैसा चाहिए ना, चेक पर साइन करो यह, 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 पैसा कुछ घिरा क्या? यह, नहीं, तेरे रिस्पेक्ट देने की लेवल केर गई है मालिक के कमुणे मंदर गोष्टे ने सब भेले, मख करना चेया, समझा, इतनी अकल नहीं मामोजे, अफशायर भोल रहे हैं, विरास सुन नहीं सकत्ता जत्तों, मैं तो सुन सकता हूँ नहीं, है नहीं अगली बार अंदर घुसने से पहले, डॉक करना फिर अंदर आना, अंजै? यह क्या है? पांच लाग, यह क्या है? कुछ नहीं है, वो हमारे वेंडर है, महता साथ, उनकी पेमेंट करनी है, अच्छा, महता साथ को तीन लाग की पेमेंट करनी है, यह पांच लाग के चेक पर साइन ले रहे हैं, पांच लाग इसको विराज को मेरे खिला भड़का मत है, समझा, इसको साइन करने के लिए उसको, जा मामा जी, मैं विराज को भड़का नहीं रहा हूं, विराज के माता-पिता ने हर बात को सही से विराज को समझाने की मुझे ड्योटी दिये, और मैं सिर्फ अपना काम कर रहा हूं इमान्तारी से, और वैसे भी अंतिन फैसला विराज का होता है, मेरा नहीं साइन करो यह ना तुझे बहुत नहंदा पड़ने वाले सुझा अब अब बाहर कुछ लोग आपसे मिलने आये हैं मिलने कितना सुंदर घर है तिल मेरे पास भी ऐसा ही घर होगा अरे माँ अपने सपनों के दुनिया से थड़ा बाहर हो क्या कहाँ सपनों की दुनिया से देखना एक दिन मैं भी ऐसा ही घर में राज करूंगी कौन कहा राज कर रहा अंटे जी कि डॉस्टे वह आपके माली के बारे में बात कर रहे थे कि वह इसने बड़े बंड़े में राज करते हो इस वह तुना जांए मैने आपके बारे में शुदा से ऊहाँ था अईंटी कह रही है कि इन्होनें बहुत तुना है आपके बारे में सुधा से अरे कामी जी आप यहां कैसे ना कर जी वो मैं अपनी बेटी की शादी के बारे में बात करने आई थी आई ये ना अरे बैठे वो सुधा और पारस एक दूसरे को काफी समय से जानते है मैं सुधा बता रही थी मुझको की पारस विराज जी के हाँ मैंनेजर का काम करता है अरे हैसे हमारे हाँ कई नोकर जाकर है हुआ अज़ वो सुधा के विशादी के उम्र हो गई है तो यदि आपको कोई अइतराज नहो तो मैं सुधा का हाथ विराज के हाथ में देना चाहती हूँ अधे यह तो बहुत अच्छी बात है भाई मुझे तो यह रिष्टा बन जूगा है नहीं मामाजी पहले विराज से तो पूछ लीजिए कि वो यह शादी करना चाहता है या नहीं चाहता है तुझे तो उसकी भाषा आती है ना तो तू पूछ ले उससे विराज यह तब लोग तुम्हारी शादी शादी इस लड़की से करवाना चाहते हैं है अहां तुझे राज भी मुस्कुरा रहा है इसका मतलब उसे शादी मन्जूर है तो कामिनी जी शादी पकी समझे पर पर क्या रतनागर जी तर असल हमारे आना एक प्रथा है अगर किसी लड़के के बच्चे के माता पिता अगर एक साल में गुजर जाया तो उसी एक साल उसकी शादी हो जानी चाहिए नहीं तो अगले तीन-चार साल तक हम उसकी शादी नहीं कर सकते हैं और विराज के माता पिताई की बरसी अगले चार दिन बाद है तो हमें ना दो से तीन दिन के बीतर ही बीतर रेजिस्ट्र करनी पड़ेगी शादी मुझे लगता है कि शायद विराज को समझ में नी आई बात विराज को सब समझ में आ रहा है विराज जहरा शादी सुदा से तो देखो विराज की मुशकुदा बता रही है यह तक बोल राही है पार्त परreci थिराज ते रहा हैं कि आपको पता है वह सुन को बन नहीं सकता हम लों भी और में यसके बादिया उसकी साधी तुदा आप किसी ने किसी से तो शादी करवानी है ना तो विराज से अच्छा लड़का और कहां मिलेगा अरे इसे बताने की क्या जर्मत है इसा गाई थोड़ है हमारा अरे विराज को देखिए मुस्कुरा रहा है शर्मा रहा है इसका मतलब शादी पक्की समझीए उसे भी सुधापस अवे मन्जूर है तुम भीर बहुत बढ़ी है आप यही रहिए और मिलकर हम शादी की तैयारियां करते हैं जी जर्म पारस तुम आज जल्दी चुट्टी कर लो जाओ आराम कर लो जाओ अरे विराज जाने दो उसको इतने महमानों के बीच में एज चुटे लो चलो जाओ यहां से आईए कामिनी जी आईए वे सुधा जी आईए कमरा दिखाता हूँ मैं आपको अच्छा है पिराज मैं तुमसे प्यार नहीं करती अरे नहीं अब मेरा कहने का मतलब है कि मैं पारस से पारस से प्यार करती हूँ इसे तो कुछ भी समझने आता अब ऐसे कैसी इसके साथ पूरी की पूरी जिंदगी बिताई जा सकती है और मेरी मा मेरी मा इसके साथ मुझे फसाने में लगी लगी क्यों बहुत कीपती चेहन लग रहा है यह अगर तुम मेरा युही साथ निभाती रहो ना तुम्हें ग्यानियों से मढ़ दूंगा साथ तो आपने मेरा निभाया है वरना मेरी बेटी उस भिकारी पारस के चुंदल में फस्दी होती है अगर तुमने मुझे सुधा और पारस के ख्यार के बारे बेनी बताया होता ना तो मुझे यह विराज और सुधा की शादी का एडिया का से आगा और जब मैं उन के शुल्म में 14 साल के लिए जिल गए था तो यह मेरे बाप ने मेरी प्रॉपर्य बेहन और जिजाजी को दे दी थी और जब मैं जेल से वापस आया, तो मैहन और ज Literally ने ने इह प्रॉपरी वापस देने ने से कार कर दिया तो दूं मैंने उनको एक रोड एक्सीडेंट में मरवा दिया लेकिन ने ओनों ने ये प्रॉपर्टी पहले ये वे राज को दे दी थी तो क्या आप विराज को भी मलवाद होगी? नहीं. अगर वो मर गया तो यह सारी प्रॉपर्टी एक एंजियो को चनी जाएगी. और यह प्रॉपर्टी मुझे अपने नाम करवानी है. इसलिए मैं तुम्हें जैसा कहता जाओंगा ना, मैं तुम्हें माला माल कर दूँगा रहा हूँ. तो फेड, आप अपना वादा नहीं भाएगे? और मैं अपना वादा नहीं भाऊंगी? शायद मेरी शादी का ख्याला है. उनके दिन आया है? यदि आपको यह इतराज नहो तो मैं सिधा का हाथ विराज के हाथ में देना चाहती है. हेलो, हाँ, सुधा? पारस? सुधा, हमने क्या सोचा था और यह क्या हो गया? पारस मुझे खुद नहीं पता कि सब कुछ इतनी चल्दबाजी में हो गया कि मुझे कुछ समाजी नहीं आ रहा कि क्या करना चाहिए? सुधा, यह तुम्हारे मम्मी रतन जीओं कैसे जानती है? मैं नहीं जानती है. सुधा, तुम्हारी और यह विराज की शादी की बात यह अचानक चल्दबे में मुझे कोई साचिछ दिखाई दे रही है. कुछ भी हो, हमें यह शादी रुकवानी होगी. लेकित कैसे है? मुझे नहीं बता. मैं आज ही मम्मी से बात करूँगी और इस शादी को करने से मरा कर दूँगी. हाँ, यही ठीक रहेगा. और देखो, तुम्हारी बात होते ही न, तुम तुम मुझे ख़वर करना, ठीक है? हाँ. तुम डिनर के लिए अभी तक तयार नहीं हुए? तयार हो जाँ, तो थोड़ा मेक अप कर लो. मा, मा वो, मा मैं वीरास्ते शादी नहीं करना चाहती. क्यों? क्यों? क्योंकि आप अच्छे से जानते कि मैं पारस से प्यार करती हूँ. तो? तो मैं वीरास्ते शादी क्यों करूँगी? क्योंकि उसके पास धीर सारा पैसा है. मा, लेकिन पैसा होना ही सब कुछ नहीं होता. इसके पास पैसा नहीं होता न? यकीन मानू मेरा गिद्धों की तरह नोच खाती है. अपने भी साथ नहीं देते हैं. इसलिए अपने भविश्यों को सोच के चलना पड़ता है. लेकिन मा, अपने फ्यूचर का सोच के अपने आज को खराब करना, यह तो भीवा कुख हुई न? जब मैं तुम्हारी उमर के थी न, तब मैं भी ऐसा ही सोचा खरती थी. मैंने भी पैसे और प्यार में प्यार को जगा दी और तेरे बाप से शादी कर ली. मुझे क्या मिला इससे? गरीबी, दुख, फर्मेगे सब तेरे साथ नहीं होने देना चाहती. लेकिन मा, पारस के पास भी बहुत पैसे हैं, वो भी मुझे बहुत खुश रखीगा. और विराज, पांच लाग. अब तुम ही बताओ, कि तीस हजार तुम्हें ज़्यादा खुश रख सकता है या पांच लाग. और विराज के कम्या? कम्या किसमें नहीं होती? उससे क्या होता है? शादी के बाद सब कम्या दोल जाती है. सुधा, मैं तुम्हारी मा हूँ. मैं तुम्हारा कभी भी गलत नहीं सोच सकते. मैं नीचे डिनर के लिए जा रहे हूँ. अगर तुम्हारा मन विराज से शादी करने का करे, तो तुम तयार होके नीचे आ जाना. वरना, मैं रतनागरजी से कहकर उनसे पिनके पैर पकड़के माफी मांग लोंगी. उनकी गालिया भी खा लोंगी. और विराज से तुम्हारी शादी तोड़वा दूगी. हेलो. हेलो, हाँ, हाँ, सुधा, बात की तुम्हें अइंटीस हैं? हाँ. तो क्या कहा हो उन्हें? मम्मे का कहना है कि मुझे विराज से शादी कर लेनी चाहिए. और तुम्हें क्या लगता है? मेरा तो सोच सोच के सर बटा जा रहा है. एक तरफ में अपनी मा का दिल नहीं तोरना चाहती. और पारस दूसरी तरफ में तुम्हें भी निखोना चाहती. देखो, सुधा, अब तुम जो भी फैसला लोगी ना, उसी पर हमारा भविष्य निरभर करता है. भविष्य? हाँ, भविष्य. और मुझे पता है कि तुम जो भी फैसला लोगी वो एकदम सही होगा. पारस तीस हजार कमाता है महीने का और विराज पांच लाग. अब तुम ही बताओ, कि तीस हजार तुमें ज्यादा खुश रख सकता है या पांच लाग? यह लेकिन सुधाकार है गई भई? बस आती ही होगी. अमा. देखो, वो आगे. आगे. मैंने अपने फीचर के बारे में तो सोचा ही नहीं था. इसलिए आज के बाद आप जैसा कहेंगी, मैं ठीक वैसा ही करूँगी. तुमने बिल्कुछ सही पैसला किया बटा. अब चाहो और विराज को रेचाओ. जिससे हम इस खर पे राज कर सकें. जाओ जाकी विराज को खाना जो. जाओ. जाओ. लेजेन अपलो, अपलो बेच विरिगेजिए. क्या खाना बनाया? बस वा आगया. पारस, तुम यहाओ, रेस्वाप? मैं यह देखना आया था, कि तुमने क्या फैसला दिया है? और देखा मैने तुमारा फैसला. मुझे मेरी एक बात रखने का मौका तो दो. नहीं, अब कोई जरूरत नहीं है. मुझे लगता था कि तुम अच्छी लड़की हो, लेकिन तुम भी उनमें से एक निकली. तुमने पैसे के लिए पने प्यार को ठोकर मार दी. और मैं समझ गया हो आप सब. और मैं जा रहा हूँ विराज को सब बताने के लिए. क्या विराज को बता दोगे? मैं सब कुछ बता दूआ. तुम ऐसे कुछ नहीं करोगे. मैं करूँगा और मैं जा रहा हूँ यहां से. पारास! पारास! मैं? चुधा से प्यार करता हूँ चुधा मुझसे प्यार करती है और हम एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं चुधा यह बात हम सुधा से ही पूछ लेते हैं कि वो किस से प्यार करती है बताओ सुधा हाँ सुधा हमारे जो भी है तुम सब कुछ बता दो मैं तुमसे प्यार नहीं घर्थी मैं तुमसे शादी करना चाहते हूँ सुधा, जल्स, लेए சुधा, जल्स... समाजuju यह? यह वियुल, सुधा, जल्स, जल्स… சुधा, जल्स, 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 लेए? तो रही होगைத்தे, रही इट्नावं आठनीगी, जल्स, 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 छुण, विराज, ताज, जिसके जूटी तुन्हें तनी मंदारिस है कि ताज, उसका साया ही तेरे सर से छोट चुका है. कि राज की शादी जब तक नहीं हो जाती तु यहीं बंद रहेगा, देखतो हो तुझे कौन बचाता है. थाय थो, थायाğ कि शादी कर पाया है आज्ब अग इसके जुष केश़ाि के तुफी के जुटो हीती एlet, शादी के शादी के पायं विचे आपेपर्स हीख़। तुलान कोली आये! का विनीजी रजिस्ट्राज जी सिगनेचर ले लेते हैं रजिस्ट्राज जी कि मेंलų कुержने रजिस्ट्रा रजिस्ट्राभ का कि का मेंहें जी आये? करया है कि Grandma, ए? विराज, इस प्रवाइब रोगों ना, रजिस्ट्राइब प्रफो, देरो रहा है, जिल्दे! विराज, आप एक कामणी जी शादी सम्पन भी, आप एक काम भी ना, आप एक काम भी जी शादी सम्पन भी, आप दुल्हा और दुल्हन को उनके कमरे में ले जाहिए, यह ना, मैं रजिस्ट्रार साब को बाहर तक छोड़ कर आता हूँ, हाई अजिस्ट्रार साब कर दोड़ कर दो में ले जाहिए, यह ना, मैं रजिस्ट्रा दुल्हन कर दो दुल्हन कर दोड़ करता हूँ, हाई झाल झाल आज में तुझे इससे शौक नहीं दूँगा आज में तुझे इसा जख्त नूँगा कि जिस्से तु कभी नहीं भरपाएगा शलाट जिस्छा कर दो कन्तों नहीं अ एक कुझे यह को काल श торफ शीजिए यह को दो और उनको पगा आजए एक में मालत आज को दुझे इससे जए तुowi नहीं अ बॉड आएगा देखा, तेरी सुदा अब पर राज की हो ली है, तेरे मालिक की, देखा नी जा रहा ना, जिसकी सेवा तुने इतने सालों तुकी है। हेड्स छुए हेड्स आई.. जा जज़े है रहा तुकी है कहेड़् कको। लुण। यह कोई कि रहाँ झाला जञए हुआँ प्रॉपर्टी के प्लैन में तुम्हें अमिशा टामड़ाई है इसलिए मैं तुझे आसानी से तो रियाने करूँ माँ मैंने तेरे गाउं में ना अपने कुछ लोग भीजिये जो मेरे एक कॉल पर तेरे पुरत परिवार को खते कर सकते हैं समझा देखें मैं अपके हाथ जोड़ता हूँ आप उनके साथ कुछ पर कीजएगा फ्लीज उसके लिए तुझे मेरा एक्ताम करना होगा आप जो भी बोलेगे मैं करने को तयार हो लेगे तो उनके साथ ठीक है तुझे विराज को जान से मारना होगा क्या आप कभी जेल नहीं जाना चाहता है पर मैं यह भी नहीं चाहता कि मेरे बाप की प्रॉपर्टी से मुझे दूर रखने वाला कोई भी इंसान जिंदा रहे इसलिए तुम्हें अब मेरे लिए विराज को मारना हो वड़ना मैं तुम्हारे पुरे परिवार को खत्म करतुगा तेकि आप जो भी बोलेंगे मैं करने को तह यार हूँ लेकिन प्लीज मेरे परिवार को कुछ को तेजीएका मैं करूगा मैं करूगा ठीक मैं अपना व्लादा हमेशा पूरा करता हूँ आप कितने अच्छे मैं अभी आती हूँ मैं अच्छे आओ तुम यही सोच रहे हो गए ना कि इतने पैसे मेरे पास कहां से आए तो मैं तुम्हे बता दूँ कि मैंने वो कंपनी के पीछे वाली जमीन रातो रात बेच दी एक हादी को अरे मैं भी कितना बूर हूँ यार मत में तो कुछ समझी नहीं आएगा यह देखो सब साफ हो जाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो विराज, इस शिकनीचर करो ना? रेजिस्ट्रार सब फो तेरो रहा है भई, चुल देगी। अरे यह तो फोटो कॉपी है, औरीजिनल मेरे पास है। मैं अपने बात की प्रापर्टी वापेस लेली है। इस वानस को भी आनस है। और तेरा मोभाईल अब कुछ दिर नहीं मिलेगा। जा, मेरे पास राएगा। अब सम्झा, थारदो रहा है नादे रहे, अब रहा है, अब रहा है। घुवी, अपने बात की प्राचित्ती निक्लाव। झाल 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 अरे, देखो, गाविनी, सुधा, एदेखो, पारा, इदेखो, पारा, इदेखो, पारा, पारा, एदेखो, यह देखो, यह देखो, यह देखो, पारास की एद्य हिंवत, इराज को मार दिया, मुझे तो, मुझे तो बहुत डर लग रहा है कहीं, हाई भू हमें भी? तुम दोनों को डरने की ज़ुरत निये, मैं हूँ ना? तुमें काम करो, मैं समालता हूँ, तुम पुलिस को कॉल करो, ठीक है? पुलिस निशन? उमें भी, भी राज, क्या होंगे हैंप। हमें लिखियो होंगे हुए राज को हेलो, हेलो, एम्परेंच, आप भी राजचिख्री के बगले पर चल दिया जाए अआँ कर दो शुरू是什麼 शुदध। 5 सुदध। istem कि लिए उछरें स्थ recipient को अ कि लाखर, लुक हुटें युझ रहोशिल कौन है यह और क्या हुआ था यहां यह इरत्नागर जी है इनके बांजे गुंगे बहरे जो है उनके उपर उन्हीं के करमचारी ने पारस ने चाकुमार के हमला कर दिया उसी को देखने के लिए वो गली के बाहर गये थे पर उन पर भी हमला हो गया बंगले में आकर वो भी मर गया देखो आसपास को कोई दिख रहा है गया इसकी कोई जरुरत नहीं है सर विराद यहीं विर्याज पे तो पारस ने हमला किया था ना? वो सब एक नाटक था प्रच्वाण फ्र आसपास प्रच्वाण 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 झाल झाल सब्सक्राइब करता है तो सुधा की और विराज की शादियों में कुछ गरबर ना करूँ इसलिए मामा ने मुझे बंदी बना कर रखा और बहुत टॉर्चर किया उसके बाद जब उसने मुझे रिया किया तो तो तुझे विराज को चाल समाना होगा इसलिए मैंने विराज पर हमला किया और उसको हलका से जखन दिया बहुत गहरा गायल नहीं किया कि मैंने सुचा कि हमारा ऐसे करने से शायद हम रतनागर के चंबल से बच जाएं रतनागर को फोन करके रतनागर के आदमियों को पकड़ने के लिए गए सब करने से शायद हम रतनागर के चंबल से बच जाएं तो तुमने रतनागर को क्यों मारा सब करनागर के रहा है कि रतनागर ने विराज की प्रोपर्टी भोके से अपने नाम कर ली थी और सब विराज को लगता है कि कामेनी विरतनागर से मिली हुई थी पहले इनकी बात पूरी होने दीजे और इसने विराज पर जान लेवा हमला भी करवाया था लेकिन विराज इसमें बच गया तब मेरा अश्या की यकीन में बदल गया कि मेरे माबाब को भी रतनागर नहीं मरवाया है मिस कामनी आपका इस शड़े अंत्रों में कैसे हाथ है मैंने कुछ नहीं किया मैं बताती हूँ रत्वागर जी ने मुझे बहुत सारे पैसे देने का वादा किया था और साथ में कहा था इस सुद्धा और विराज की शाधी भी करवा दे मेरे सर्टिफिकेट की पेपर के साथ वो प्रॉपर्टी की पेपर्स पे भी साइंड करवा ले और उसकी प्रॉपर्टी हत्या ले ले ज़से भी मुझे पारह सु तो सुदा की शादी मनजूर नहीं थी तो मैंने उनकी बात पुमान ले और सुदा को मना लिया शादी के लिए सबको ले चलो थाने करण ले दो करतो